So hey guys good morning and welcome back in our new video. तो I hope कि सभी लोग स्वस्थ और मस्त होंगे और आगे भी ऐसे रहेंगे। तो गाइस अभी के टाइम पे जो भी अपडेट निकल के आ रहे हैं वो हमारे विंटर इवेंट से रिलेटेड है, क्योंकि जितने भी इवेंट आपको देखने को मिलेंगे वो सारे विंटर थीम के ऊपर बेस्ड रहने वाले हैं। तो इस इन, इन इवेंट के बारे में बात करेंगे कि कौन कौन से इवेंट आने वाले हैं। इसके अलावा दोस्तों बात करेंगे हमारे आने वाले कुछ ऐसे इवेंट के बारे में जो कि दोस्तों आपको हमारे इंडिया और बांग्लादेश सर्वर के ऊपर देखने को मिलेंगे। इसके अलावा दोस्तों हमारे काफ़ी टाइम से जो इंक्यूबेटर के बंडल हैं वो रिटर्न पे नहीं आ रखे हैं, तो हमारे जो ओल्ड इंक्यूबेटर के बंडल हैं वो यहाँ पे कब तक रिटर्न पे आने वाले हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे। इसके अलावा दोस्तों अभी हमारा जो 2023 है वो ख़त्म होने वाला है, तो अपने को जो हमारे ओल्ड इलाइट पास हैं, जो अपना साकुरा बंडल है या फिर जो हिप हॉप बंडल है उसके रिगार्डिंग बात करने वाले हैं। तो video देखो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे कमेंट का रिप्लाई आपको देखने को मिलेगा। तो एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जो है जरूर से जरूर कर दीजिए। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं एयर ड्रॉप के बारे में। तो मेरे आईडी के ऊपर फिर से आ चुका है नौ रुपये में दो सौ डायमंड का एयर ड्रॉप। तो स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का एयर ड्रॉप मुझे देखने को मिल चुका है। तो अभी कुछ टाइम के बाद मैं इसको परचेस कर लूँगा, या हो सकता है कि नहीं भी करूँ, क्योंकि हो सकता है इससे सस्ता मुझे और देखने को मिल जाए। तो यहाँ पे दोस्तों एयर जो एयर ड्रॉप है उसके आने के जो चांस हैं देखो वो यहाँ पे इसलिए ज़्यादा बढ़ जाते हैं क्योंकि अगर आप टॉपअप नहीं करते हैं काफ़ी टाइम से, तो मैं भी काफ़ी टाइम से टॉपअप नहीं किया हूँ, तो इसलिए यहाँ पे एयर ड्रॉप आ रहे हैं। और दूसरा जो रीज़न मुझे समझ में आता है वो है गेम में इनएक्टिव रहना। तो जितना आप गेम में इनएक्टिव रहोगे तो उतना ज़्यादा चांस है कि आपको अच्छे खासे जो एयर ड्रॉप हैं वो यहाँ पे देखने को मिलेंगे। अब कुछ बंदे ऐसे होते हैं कि जो मतलब दिन भर गेम खेलते हैं, तो दिन भर गेम खेलने से एयर ड्रॉप नहीं आता है। जितना आप कम गेम में एक्टिव रहोगे उतना ज़्यादा आपको अच्छे खासे जो एयर ड्रॉप हैं वो देखने को मिलेंगे। बाकी आपकी आईडी के ऊपर क्या एयर ड्रॉप रेगुलर आ रहे हैं या फिर नहीं आ रहे हैं, या फिर अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है तो मुझे कमेंट करके जो है आप लोग बता देना। अब दोस्तों बात करते हैं अपने आने वाले हॉल ऑफ इंक्यूबेटर इवेंट के बारे में। तो काफ़ी टाइम से बहुत सारे कमेंट निकल के आ रहे थे कि यार भाई जो अपना हॉल ऑफ इंक्यूबेटर का इवेंट है वो आखिरकार कब आएगा और कौन-कौन से बंडल अपने को देखने को मिलेंगे। तो देखो भाई अपना जो हॉल ऑफ इंक्यूबेटर का इवेंट है उसकी लीक्स जो है काफ़ी टाइम पहले आई हुई थी कि अपने जो ओल्ड इंक्यूबेटर के बंडल हैं वो यहाँ पे अपने को देखने को मिलेंगे। तो कुछ इंक्यूबेटर के बंडल तो अपने को जो है लुमिनियस कार्निवल जो इवेंट आया हुआ था वहाँ पे देखने को मिल चुके हैं, लेकिन दोस्तों अभी भी कुछ बंडल बचे हुए हैं जिनकी डिमांड काफ़ी ज़्यादा हाई है। तो वो सारे जो बंडल हैं वो आपको बहुत जल्द हमारे जो हैं इस तरीके के एक लक रॉयल के अंदर जिसका नाम होगा हॉल ऑफ इंक्यूबेटर वहां पे देखने को मिल जाएंगे। तो इसकी जो कंफर्म डेट है वो तो निकल के नहीं आ रही है, लेकिन इसकी जो पॉसिबल डेट है वो बताया जा रहा है कि जो दिसंबर मंथ का एंड है, यानी कि दिसंबर 25 के बाद आपको हॉल ऑफ इंक्यूबेटर का जो इवेंट है वो यहाँ पे देखने को मिल सकता है। बाकी दोस्तों जैसे इसकी डेट निकल के आ जाएगी तो मैं आपको बता दूंगा दोबारा से। तो आपको कौन सा इंक्यूबेटर का बंडल चाहिए कमेंट करके बता देना।
इसके अलावा दोस्तों बात करते हैं स्टोर में आने वाले बहुत सारी नई चीज़ों के बारे में। तो अभी देखो अदर सर्वर के ऊपर क्या हो रहा है कि स्टोर में बहुत सारे न्यू इवेंट यहाँ पे दिए जा रहे हैं। कुछ सर्वर के ऊपर जो है बहुत सारे क्रेट वगैरह ऐड किए गए हैं, जिसके अंदर कुछ विंटर थीम के जो बंडल हैं वो भी यहाँ पे ऐड किए गए हैं और बहुत सारे जो और भी बंडल हैं वो यहाँ पे ऐड किए जा रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों अदर सर्वर में जो गन स्किन है वहाँ पर भी हमको जो है डिस्काउंट वगैरह देखने को मिल रहा है गन स्किन के अंदर, गन क्रेट्स के अंदर। और यहाँ पे हमारे जो विंटर के ओल्ड बंडल हैं वहाँ पे भी हमें जो डिस्काउंट वगैरह है वो देखने को मिल रहा है। और इसके अलावा दोस्तों बहुत सारे जो अलग अलग स्टोर में डिस्काउंट हैं वो यहाँ पे दिए जा रहे हैं। तो बेसिकली दोस्तों काफ़ी टाइम से हमारे इंडिया सर्वर के ऊपर भी जो है स्टोर वगैरह में डिस्काउंट या फिर पर्टिकुलर किसी बंडल वगैरह या फिर स्टोर के किसी आइटम पे डिस्काउंट नहीं आ रखा है, तो आपको बहुत ही जल्दी ये जो डिस्काउंट है वो देखने को मिलेगा। तो या तो आपको विंटर स्पेशल डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा और अगर विंटर स्पेशल नहीं आता है तो फिर आपको जो न्यू ईयर स्पेशल डिस्काउंट है वो हमारे इंडिया और बांग्लादेश सर्वर के ऊपर देखने को मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों बात करते हैं हमारे आने वाले बोनस डायमंड या फिर लेसिस मोर इवेंट के बारे में। तो काफ़ी लोगों के कमेंट निकल के आ रहे थे कि भाई अपना जो यहाँ पे बोनस डायमंड का टॉप इवेंट है या फिर जो लेसिस मोर का टॉप इवेंट है वो आखिरकार कब आएगा। तो देखो मैं आपको बता दूं कि अभी कुछ टाइम पहले ही हमारा जो है बोनस डायमंड का टॉप इवेंट दिया गया था। तो अभी फिलहाल आपको इस अपडेट के अंदर दोबारा जो है बोनस डायमंड का टॉप इवेंट देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन हाँ दोस्तों विंटर इवेंट आ रहा है तो विंटर इवेंट स्पेशल आपको जो है लेसिस मोर का जो इवेंट है वो यहाँ पे देखने को मिल सकता है। जी हाँ दोस्तों लेसिस मोर का इवेंट आपको देखने को मिलेगा। और लेसिस मोर इवेंट की जो पॉसिबल डेट अगर बात करें तो 20 दिसंबर के बाद या फिर तेईस चौबीस तारीख को अपना पीक डे है तो पीक डे में देखने को मिल सकती है। एक भाई ने कमेंट किया है कि यार अपना वन पंच मैन रिटर्न कब आएगा। तो देखो भाई मैं आपको काफ़ी टाइम पहले बता चुका हूँ कि वन पंच मैन अपना कोलैबोरेशन का इवेंट है, तो इसके जो भी आइटम है वो तभी रिटर्न पे आएंगे जब गरेना वाले इसके साथ दोबारा कोलैबोरेशन करेंगे, यानी कि अपने को वन पंच मैन 2.0 का जो इवेंट है वो देखने को मिलेगा। तो तभी जाके आपको जो वन पंच मैन एमटेड सेवन की स्किन है या फिर जो वन पंच मैन फिस्ट की स्किन है वो तभी रिटर्न पे देखने को मिलेगी। तो फिलहाल तो गरेना वाले कोई भी कोलैबोरेशन अभी इसके साथ नहीं करने वाले हैं, लेकिन हाँ हो सकता है कि फ्यूचर में कोई कोलैबोरेशन हो, तो जब फ्यूचर में कोई कोलैबोरेशन होगा तो तभी जाके आपको वन पंच मैन इवेंट देखने को जो है दोबारा से मिलेगा। इसके अलावा एक भाई ने पूछा है कि हॉल ऑफ इलाइट पास क्या 2024 में आएगा, और आएगा तो क्या 7 से लेकर 10 इलाइट पास उसमें मतलब मिलेंगे सीजन 7 से लेकर 10। तो देखो भाई काफ़ी टाइम पहले से मैं आपको बताते आ रहा हूँ कि अपना जो ओल्ड हमारे इलाइट पास के बंडल हैं उनको रिटर्न पे आए हुए जैसे ही एक साल हो जाएंगे तो एक साल के बाद वो आपको फिर से रिटर्न पे देखने को मिलेंगे। और इस बार जो रिटर्न आएगा तो आपको हमारे जो पिछले सीजन 7 से लेकर 10 तक के जो बंडल पिछली बार नहीं आए थे वो बंडल भी आपको देखने को मिलेंगे। तो बिल्कुल दोस्तों इवेंट आने वाला है, बट आपको इसके लिए वेट करना पड़ेगा क्योंकि ये जो इवेंट है वो आपको आफ्टर ओ बी अपडेट के बाद ही जो है देखने को मिलेगा। बाकी डेट कंफर्म हो जाएगी तो मैं आपको दोबारा बता दूंगा। इसके अलावा एक भाई ने पूछा है कि Scorpio evo bundle return confirm date बताओ। तो देखो भाई, मैं आपको परसों भी बताया हुआ था कि अभी इस वाले अपडेट के अंदर आप कोई भी ईवो बंडल जो है रिटर्न पे देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि ऑलरेडी इस अपडेट के अंदर वर्ल्ड सीरीज और बुया दो ईवो बंडल रिटर्न पे आ चुके हैं और दिसंबर में अपना विंटर का नया बंडल आने वाला है। तो आपको जो ओल्ड ईवो बंडल है, चाहे वो स्कॉर्पियो वाला हो गया, चाहे वो अपना कोबरा वाला हो गया, वो आपको after O forty three update ही देखने को मिलेंगे। तो कंफर्म डेट तो मैं बता नहीं सकता हूँ, लेकिन हाँ जनवरी 24 तारीख को अपना अपडेट आने वाला है। तो फरवरी के मंथ में लगभग लगभग आपको जो है अपना स्कॉर्पियो ईवो बंडल जो है वो रिटर्न पे देखने को मिल जाएगा। तो आप लोग डायमंड वगैरह बचा के रख लो। इसके अलावा एक भाई ने पूछा कि रोज इमोट और हर्ट इमोट कब आएगा और कितना डायमंड में निकलेगा। तो देखो भाई, जो रोज इमोट है या फिर जो हर्ट इमोट है वो वैलेंटाइन स्पेशल है या फिर वैलेंटाइन की थीम के ऊपर बेस्ड है। तो आपको पता ही है कि हर बार वैलेंटाइन इवेंट आता है हमारे फरवरी मंथ में, तो इस बार भी आपको फरवरी मंथ में वैलेंटाइन इवेंट देखने को मिलेगा। तो जिस टाइम पे वैलेंटाइन इवेंट आएगा उस टाइम पे आपको रोज़ इमोट और जो अपना यहाँ पे बाकी के हार्ट इमोट हैं वो रिटर्न पे देखने को मिलेंगे। बाकी बात करें डायमंड की, तो डायमंड के बारे में हम तभी बता सकते हैं जब हमें इवेंट के बारे में पता चले। तो इवेंट कंफर्म नहीं है कि कौन से इवेंट में आएगा, हो सकता है टॉपअप में आ जाए, हो सकता है वैलेंटाइन विश में आ जाए या फिर किसी और इवेंट में आ जाए। तो देखते हैं किसमें आता है। इसका अलग भाई ने पूछा है कि new magic cube bundle store में कब हो ऐड होंगे और क्या आएगा। तो देखो भाई, परसों भी मैंने आपको बताया था कि अपना जो न्यू मैजिक क्यूब के बंडल हैं वो आपको जो है एक जनवरी यानी कि जो हमारा नया साल आने वाला है, नए साल के दिन आपको जो है स्टोर में देखने को मिलेंगे। बाकी जो बंडल है वो कंफर्म नहीं है क्योंकि उनके रिगार्डिंग कोई पोस्टर अभी ऐड नहीं हुआ है, तो सारे के सारे जो बंडल हैं वो सरप्राइज हैं। लेकिन कुछ पॉसिबल बंडल मैंने आपको परसों वीडियो के ऊपर बताए हुए थे, तो उसमें से कुछ बंडल आपको देखने को मिल सकते हैं और कुछ आपको इंक्यूबेटर के बंडल देखने को मिल सकते हैं क्योंकि अभी इंक्यूबेटर के बंडल आ रहे हैं। इसके अलावा मैंने पूछा कि ईवो गन फेड व्हील में क्या कभी नहीं आएंगी या फिर आएंगी तो कब आएंगी। तो देखो भाई, मुझे नहीं लगता कि आप ईवो गन जो है फेड व्हील में आएंगी, क्योंकि गरेना वाले ऑलरेडी हर ईवो गन को एक या फिर दो बार जो है ईवो गन को फेड व्हील में रिटर्न पे दे चुके हैं। तो इसलिए आप गरेना वाले क्या कर रहे हैं कि इनको टोकन व्हील इवेंट में या फिर महंगे इवेंट में दे रहे हैं। तो मेरे हिसाब से मुझे तो नहीं लगता कि कभी आएंगी। बाकी आपको क्या लगता है कभी आएंगी या फिर नहीं आएंगी, वो लोग आप जो है कमेंट करके बता सकते हैं। तो अभी दोस्तों हम बात करते हैं हमारे आने वाले सात जनवरी के इवेंट के बारे में। जी हाँ दोस्तों, सात जनवरी के दिन आपको हमारी तीनों करेक्टर की जो स्किल की स्किन है, हमारा होमर करेक्टर हो गया, तत्सुया करेक्टर हो गया और अपना वुकोंग करेक्टर हो गया, इन तीनों की जो स्किन है वो आपको स्टोर के अंदर देखने को मिल जाएगी लिमिटेड टाइम के लिए। जी हाँ दोस्तों, सात जनवरी आप डेट जो है याद रख लीजिए, उस दिन आपको ये देखने को मिल जाएगी। बाकी उससे पहले आपको फ्री में भी ये मिलेगी हमारे ट्रायल के तौर पे। तो पहले आप लोग ट्रायल देख लेना, अगर आपको ट्रायल में अच्छी लगी तो तब जाके ही आप इसको परचेस करना। तो इसकी जो डेट है वो सात जनवरी निकल के आ रही है। तो ये रहे दोस्तों अपने कुछ UPCOMING EVENT. अभी आज ज़्यादा कोई अपडेट नहीं है, तो मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर।